Raghunath Mandir एक हिंदू मंदिर है, जो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य की तवी नदी के उत्तर में 1150 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह मंदिर भगवान विष्णु के अवतार भगवान राम को समर्पित है। यह मंदिर उत्तर भारत का सबसे बड़ा और सबसे प्रमुख मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण 1835 ई से 1860 ई के मध्य महाराजा रणवीर सिंह और उनके पिता Maharaja Gulab Singh द्वारा करवाया गया था। Raghunath Mandir का निर्माण डोगरा वंश के शासक राजा गुलाब सिंह ने 1835 ई में करवाया था। परंतु मंदिर का पूरा निर्माण 1860 ई में Maharaja Gulab Singh के पुत्र राजा रणबीर सिंह के द्वारा पूरा हुआ। यह मंदिर प्राचीन हिंदू मंदिर की शैली को दर्शाता है। मंदिर के परिसर में अनेक देवताओं की प्रतिमाएं हैं, परंतु यह मंदिर भगवान राम को समर्पित है। मंदिर में एक शिलालेख है जो प्रवेश द्वार पर पर स्थित है। उसमें ब्राह्मिक लिपि द्वारा गुलाब सिंह और उनके भाई ध्यान सिंह को 1827 ई में एक महंत जगन्नाथ के सम्मान में मंदिर बनाने का श्रेय दिया जाता है। मंदिर पर वर्ष 2002 में मार्च और नवंबर के महीने में मंदिर में दो आतंकवादी हमले हुए थे, जिसमें पहला हमला आतंकवादी संगठन द्वारा हुआ था और दूसरा लश्कर ए तैयबा के हमलावरों द्वारा किया गया था। Raghunath Mandir के अंदर सात हिंदू मंदिरों का एक परिसर शामिल है और इन परिसरों में कई देवताओं की पूजा की जाती है, परंतु पीठासन देवता भगवान राम हैं, जिन्हें विष्णु के अवतार रघुनाथ के नाम से भी जाना जाता है। Raghunath Mandir के अंदर सभी मंदिरों के टावरों पर सोने की परतें लगी हुई हैं। मंदिर के अंदर की दीवारों को सूर्य एवं शिव सहित कई देवताओं के 300 तरह के प्रतीकों से सजाया गया है, जो मंदिर मंदिर को आकर्षित बनाते हैं। मंदिर के अंदर एक स्कूल और एक पुस्तकालय है जो शारदा लिपि तथा संस्कृत पांडुलिपियों के एक उल्लेखनीय संग्रह के साथ कई भारतीय भाषाओं में 6000 से अधिक पांडुलिपियों को संरक्षित करता है। Raghunath Mandir शारदा लिपि पांडुलिपियों का एक महत्वपूर्ण विद्वान एवं महत्वपूर्ण स्रोत है और कश्मीर परंपरा के हिंदू और बौद्ध ग्रंथों के सबसे बड़े संग्रह में से एक है।
Raghunath Mandir घरों की पांडुलिपियों के डिजिटलीकरण की पहल का प्रारंभिक प्रेरित करने वाला रहा है और भारत के अन्य हिस्सों से प्राचीन पांडुलिपियों को डिजिटलीकरण करने के लिए पहल की शुरुआत की है। मंदिर के प्रवेश द्वार पर सूर्य का चिन्ह बना हुआ है और यह एक अष्टकोणीय आकार में पाँच फीट एक दशमलव पाँच मीटर की ऊंचाई वाले मंच के ऊपर भी बनाया गया है। मंदिर की आंतरिक सूचियों में जम्मू स्कूल ऑफ पेंटिंग के चित्र हैं, जिनमें रामायण, महाभारत, भगवद गीता और हिंदू महाकाव्यों के चित्र हैं, जिनमें गणेश, कृष्ण, शेषनाशी विष्णु जैसे देवताओं को प्रदर्शित किया गया है। मंदिर के अंदर पौराणिक कथाओं से संबंधित विषयों के अलावा कुछ चित्र धर्मनिरपेक्ष कथाओं से संबंधित हैं, जैसे कबीर, एक संत, बुनाई में लगे हुए और डोगरा और सिख समुदायों के सैन्यकर्मी इत्यादि। मंदिर के मुख्य तीर्थस्थल में भगवान राम की मूर्ति, जो डोगरा संप्रदाय के लोगों के पारिवारिक देवता है, गर्भगृह में बनी हुई है। इस मंदिर का रामनवमी का त्योहार दर्शनीय होता है, जो भगवान राम के जन्मोत्सव पर मनाया जाता है। Raghunath Mandir बाहर से पांच कलश के रूप में नजर आता है। मंदिर के गर्भगृह में राम, सीता व लक्ष्मण की प्रतिमाएं स्थापित हैं। इस मंदिर की सबसे विशेष बात यह है कि इसमें रामायण व महाभारत काल के कई चरित्रों की प्रतिमाएं भी स्थापित हैं, जो भगवान राम के जीवन काल को दर्शाती हैं।